इस चैप्टर में हम डिसकुस करेंगे लास्ट जो डाइनेस्टी थी दिली सलतनत की वो थी लूदी डाइनेस्टी लूदी यह अफगान्स थे तो यह हम देखते हैं कि फर्स टाइम अफगान्स हैं अभी हमने पहले देखा टर्क्स आये खल्जी आये और अब जो आये लूद सब्जेक्ट्स की जो थी यह वो नहीं काम करती है यहां पर कोई राजर प्रजा वाला कॉंसेप्ट काम होता है यहां पर भाईचारा ज्यादा होता है तो जब सायद्स के बाद लोधी आये हैं तो किंग्शिप थीयोरी में भी थोड़े से चेंजिस आये हैं और हम देखते सेंगा कंदर लोधी से कंदर लोधी X सďस्कों देंस्ट next है वो है इप्राहीम लोधी जतने अधना है और वो सुल्ता एक बाबर की साथ बैटल होई ये बैटल अफ पानी पदर और वो यहां हो सुल्तान है जो ओननी सुल्तान जिसकी बैटल फिर्ट में डेथ हुई एह जो डेली की जो ग्लोरी थी वो गायब हो चुके खोड़ डेली की वो इंपोर्टनेस नहीं थी जो पहले रही थी क्योंकि डेली जैसे मैंने आपके बता है शाह अलम के टाइम पे जो मैंने बता रहा था पीछे आलम शेहनशाय शाह अलम अज दिली ताप अलम 30 किलोमेटर से उनका एरिया रह चुका था तो यानिके ग्लोरी उस सल्तनत की जो इतनी बड़ी होगत है वो कम होके नीचे आगी थी इसने उस चीज़ को फैलाना शुरू किया और एरिया साथ वाले कैप्चर करने शुरू किये और उसमें ये काम्याब भी हुआ इसने काफी सारे एरिया जानपुर को हो गया उदर इतावा मेवार संबल क्वालियर ये सारे एरिया कैप्चर किये और डेली की जो टेरिटरी है उसको बढ़ाया उन एरिया को अपने इंडर मिलाया खुद वह इलिटरेट था बट उसने आर्ट और लर्निंग उसको भी बढ़ावा दिया और फॉर भाई चारें बिलीव करते हैं तो यहां पर जो किंग की प्रेस्टीज है वो उस लेवल तक नहीं जा पाई और इसलिए जो सिकंदर लोदी इबरहीम लोदी ने एफर्ट किये किंग की प्रेस्टीज को बढ़ाने में क्यों कि अफगांस उसमें बिलीव नहीं करती कि एक र राबर हैं सिकंदर लोदी इसके बाद नेक्स्ट सुल्तान बना है जिस ने अब इन पॉलसी को चेंज किया और किंग की प्रेस्टीज बढ़ाते हुए अपने आपको गद्धी पर बिठाया दूसरा वो रिलिजिसी टॉलेरेबल नहीं था टॉलेंट नहीं था उतना तो थ सिकंदर लोदी है बहलो लोदी का बेटा है वो उसने अपनी कैपिटल को शिफ्ट करके डेली से आगरा ले गया तो इसके बारे में पता लगता है कि आगरा जो बसाया वो बहलो सिकंदर लोदी ने बसाया है उसके बाद फैनेटिकल मुस्लिम मैंने आपको बताया ज्वाल और थोड़े से एफट्स कि उसकी प्रमोशन के लिए क्योंकि लेंड डेवी ने अगर कहीं से उसमें आता था तो वह एक्रिकल्चर प्रडियूस ही आता था तो उसकी उसने एफट्स कि एक्रिकल्चर ड्वैलप हो और लोगों में जो प्रॉस्पेर्टी वो आ सके और जो मैजर करने की टूल से उसने एक नया इंट्रीज किया यह मैजर्मेंट था जो स्केल था उसको कहते गजए सिकंदरी उसकी डैथ के वाज़त तीसरा लास्ट रोलर आया वो था इब्राहीम लोधी जो की सेवंटीन से लेकर फिफ्टीन से लेकर ट्वंटी सिक्स तक रह जब तो जो नोबल से उसकी दौलत खान लोधी और आलम खान लोधी वगरा तो उन्होंने ही बाबर को इन्वाइट किया कि वो दिली पर अटेक करें उनका मानना था कि बाबर आएगा और अपना लूट और प्रण्टर करके चला जाएगा और वो डैली को कैप्चर कर सकते हैं उसे चेंच चुगी इसलिए वो अफगाना के रूर करता था अब अफगान से वो चाता था कि वो अपनी टेरिट्री अपनी एंपायर को एक्सपेंड करें तब उसे एक रास्ता नजरा रहा था हिंदुस्तान का जहां पर उसको इन्वाइट किया गया जो दौलत खान लगा कि वो लोग सिर्फ अपने परपर्स के लिए बावर को बूला रहे तो बावर ने पहले उनको हराया उसके और इबराहीम लोदी कौछ जब पता लगा कि foreigners का attack हुआ बाबर का तो इब्राहिम लोदी अपनी आर्मी लेके दिले से निकला और दोनों एक जगा मिले वो जगह थी पानिपत जहां पर पहली लड़ाई हुई पानिपत की यह था 1526 जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया और उसकी death हो गई तो इब्राहिम लोद की बाबर आया अटैक के बाद उसने रिजल्ट उसका निकला की first battle of पानिपत का मुगल empire की स्थापना हुई अब एक सल्तनत जो इतनी बड़ी बनाई थी इतनी बड़ी बनाई थी इतनी शुरू की अलावदिन खल जी और मुहमद भी तो लग उसको इस पावर तेले की पीक reason हम जरूर discuss करेंगे सबसे पहले कि जो लोगों का confidence था वो नहीं था military लोग जरूर थे military government जरूर थी बट लोगों के welfare की बात नहीं की जाती सभी के दोरा और law and order की situation उस तरह अच्छी नहीं थी जो लोग थे उनके अंदर ये लोग अपना confidence नहीं बना पाए जंता के अंदर intelligent था but personality wise देखें जो उसने experiment किये उनका result जो निकला उससे उनकी position ही खराब होती की उसके बाद जो war of succession हुआ करती थी वहां पर कोई fix rule नहीं था कि next सुल्तान कौन बनेगा बलकि क्या था might is right जिसके बास बाबर है वो सुल्तान होता था तो उस वजह से हमेशा court में करें मार और मार काट करें मार धार करें यह सब चलता रहता तो पीस मिंटेन करना मुश्किल हो जाता उसके अलावा जो military organization थी वह defective हम कहते हैं कि feudalism था पहले land grants हैं यह इक्ता देने लगे इक्तादार हुआ करते अब इक्तादार की military हुआ करती थी सिर्फ अलाव दिन खल्जी ने ऐसी कोशिश की थी कि standing army रखी जाए फिर उशातों के लगने फिर वो उल्टा कर लिया उसको hereditary बना दिया सारी पोस्ट उसने hereditary कर दी कि एक वाज जिसको पोस्ट दे दी उसके बाद वह पोस्ट उसी की family में रहेगी वह मर जाएगा उसका बेटा वह मर जाएगा तो उसका बेटा generation के हसाब से वह चलने लगा तो जो अगर इक्तादार है उसके कुछ troops होंगे तो वह loyal किसके होंगे इक्तादार को अपने अपने कमांडर को ना कि सुल्तान को तो इस तरह से जो आर्मी है वो उतनी strong नहीं हो पाई उसके अलावा कि जब empire थी वो इतनी बड़ी होगी थी लावदिन खलजी के टाइम पे और महम्मद बिन तुकल के टाइम पे कि उसको वो कंट्रोल नहीं कर पाए वास्टनेस होगी उसके communication उनका इतना अच्छा नहीं था कि revolt हुए तो ना उसको suppress कर भाए और उसका disintegration शुर यह से में देखते हैं कि दिली सतना खतम हो गई इसमें इतना है उसके बाद हम discuss करें मुगल अंपायर था थेंक्यू